नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी सीतल टोंग से संजीवन गर्वसंसकार के इस योडुक चनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ प्रेगनसी का समय नाजुक होता है, साथ ही बहुत ही खास भी होता है हर गर्ववती इस दोरान जागरुक और सजग होकर खुद का और शिशुका खैल रखती है गर्ववती के शरिर में कई सारे बदलाओ गर्वावस्ता में होते है इन बदलाओ को एकसेट करके प्रॉपरली सही चीजों को हैंडल करके यहां गर्वावस्ता का जरनी और भी सधरा हो सकता है लेकिन कई बार आधे अधुरे नौलेज के कारण गर्ववती डूस एंडोंड्स में यानि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए ऐसी दुविदा में होती है और कई बार कुछ ऐसी गलतिया वह कर बढ़ती है जिसके कारण उसे तो नुक्सान होता ही है साथ ही साथ उसके गर्वस्त शिशु पर भी उसका बुरा प्रभाव पढ़ता है जो की कभी-कभी नुकसान देह भी हो सकता है तो चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे वहां कौन-कौन सी गलतिया गर्भावस्ता में आपको नहीं करनी है संजीवन गर्वसंसकार यहां चैनल सब्सक्राइब करे बेल आइकन पर क्लिक करें तथा लाइक और शेर करें गलती नंबर वन अपना खाना स्किप करना या भोजन प्रॉपरली ना लेना जी हां यहां गलती अकसर गर्ववती से होती है विशेषता पहली तीमाही में और तीसरी तीमाही में यहां गलती गर्भवती से होती है पहली तीमाही में मचलाहट, उल्टी, ठकान ऐसे लक्षनों के कारण गर्भवती को कुछ भी खाने का मन नहीं करता है वैसे ही तीसरी तीमाई में एसिडिटी, कॉंस्टिपेशन जैसे समस्यों के कारण भी गर्भवती को भुख ना लगना यहां कॉमनली देखा जाता है और फिर गर्भवती अपना खाना स्किप करती है आपको मैं बता दू, ऐसा करना आपकी और आपके शिशों की सेहत के लिए काफी खतरनाख हो सकता है इनफाक्ट फर्स त्री मंथ में आपके शिशों का शैररिक डवलप्मेंट शुरू होता है और तीसरी तीमाई में उसका वजन और आकार बहुत ही फास्ट बढ़ने लगता है और इसलिए इस समय आपको खाना बिलकुल भी स्किप नहीं करना है बलकि हिल्डी खाना आपको खाना है जिससे आपके शिशों को जरूरी पोशक तत्व प्राप्त हो दूसरी गलती प्रेगनसी के दोरान बढ़े हुए वजन से परिशान होना नौ मेने की गरभावस्ता में आपका वजन 10 से 15 किलो तर लगभग बढ़ता है कई सारी मेलाए अपने बढ़ते हुए वजन को लेकर परिशान भी होती है और फिर वह खाते समय बहुत चूजी होती है नहीं मुझे ये नहीं खाना है इससे मेरा वेट गेन और हो जाएगा और इस तरह से वह एंक्शियस रहती है अपने वेट को लेकर तो देखिए गरभावस्ता में वेट गेन का टेंशन आपको नहीं लेना है नौ मेहने के इस डूरेशन में जो आवर्शक है उसे अच्छे से खाना है फिर डिलिवरी के बाद भजन को कम करने के लिए क्या करना है इसके बारे में आफ्टर डिलिवरी हम सोच सकते है तीसरी गलती जो बहुत बार गरभावती करती है और वहाँ है उससे कुछ तकलिफ हुई कि अपनी मर्जी से दवाई लेना जी हाँ प्रेगनसी के दोरान पैरों में दर्ध, सूजन, डाइजेशन की तकलिफ, सिर में दर्ध, बुखार, उल्टी, खासी ऐसी काफी समस्याएं आपको हो सकती है तो ऐसे में खुद के मन से दवाई गोली आपको नहीं खानी है गर्भावस्ता में यदि आपको किसी भी तरह की तकलिफ हो रही है तो इसके लिए अपने डॉक्टर से संपर करके ही दवाई गोली आपको खानी है चौथी गल्ती, हेवी एक्जर्शन या जाधा फिजिकल एक्टिविटी करना कई बार घर में बड़ी बुजर्ग महला होती है जो आपको सजेस्ट करती है कि आपको फिजिकल एक्टिव रहना चाहिए आपको जाधा फिजिकल एक्टिविटी करनी चाहिए लेकिन ध्यान रहे आपको active रहना है यहाँ बात बिल्कुल सही है लेकिन physically ज़ादा active याने heavy exertion आपको नहीं करना है प्रेगनसी के दोरान light physical activities आपकी और शेशु के सेहत के लिए अच्छी होती है इसलिए light walking घर के छोटे मुठे काम आप आराम से कर सकती है लेकिन ध्यान रहे जुक कर काम नहीं करना है और वजणदार चीजों को आपको नहीं उठाना है पाचवी गलती जो गर्भवती करती है और वह है प्रेगनसी में stress, tension को लेना प्रेगनसी में आपका शेशु आपसे connected होता है mentally and physically आपके हर emotions का direct impact आपके गर्भस्त शेशु पर पढ़ता है और इसलिए जब आप stress में होती है, जब tension में होती है तो शेशु के शारेडिक विकास पर भी इसका बुरा प्रभाव पढ़ सकता है और इसलिए आप यदि चाहती है कि आपका शेशु सर्वगुण संपन्न, बुद्धिवान, आनंदी हो तो आपको भी गर्भावस्ता में आनंदी रहना है तनाव से दूर आपको रहना है चटी गलती गर्भावस्ता में contact रखने चाहिए या नहीं इसे लेकर भी कही बार गर्भवती confused होती है और mistake कर देती है प्रेगनसी के पहले तीन महिने में आपको physical relation नहीं रखने है और आखरी नवे महिने में भी आपको इससे परेज करना है डूरिंग प्रेगनसी कब relation रखने है, क्या precautions लेनी है इसके सम्मंदित मेरा separate video मैंने डाला हुआ है उसे भी जरूर देखे ताकि आपको बाकी इस विशे में और जानकारी मिल सके यहां तो हो गई गलतिया जो ज़्यादा तर गर्भवती प्रेगनसी के duration में करती है हमें इन गलतियों से बचना है और आपको अच्छा पौश्टी खाना, light exercise, proper supplement, regular check-up, proper position में सोना, उठते बढ़ते समय, आराम से उठना, खाने में तला हुआ, मसालेदार spicy खाना, avoid करना, और सबसे important खुश रहना इन बातों को आप यदि implement करती है, तो जिससे आपका शिशू भी स्वस्त और आप भी स्वस्त रहेगी, इतना ही नहीं आप normal delivery के लिए भी तयार हो सकती है और delivery के बाद शिशू को अच्छे से दूद पिलाने के लिए आप ready हो सकती है तो इन सबी बातों को proper way से कैसे करना है, यह भी आप सीख सकती है और यहां आपको available है संजीवन गर्ब संसकार के online workshop में जहां आप इन बातों को अच्छे से समझ कर, सीख कर, पूरा implement कर सकती है और जिससे आप बन सकती है extraordinary baby की extraordinary mom आपका शिशू सुन्दर, सुधरोड, तेजस्वी और सत्गुडों से परिपुर्ण आप develop कर सकती है तो इसके लिए आपको नीचे मैंने description में link दी है जहां पे जाके आपको download करना है संजीवन गर्ब संसकार आप और register करना है संजीवन गर्ब संसकार का online workshop तो हसते रहें मुस्कुराते रहें enjoy कर प्रेग्ननसी का हरुप्षन संजीवन गर्ब संसकार के साथ धन्यवाद